कहा जाता है कि अल्पसंख्यकों को सुविधा दी जाती है, ठीक है। नागालैंड, मेघालय जैसे देशों में हिंदू अल्पसंख्यक है, क्या उन्हें कोई सब्सिडी, क्या उन्हें कोई विशेष सुरक्षा मिलती है? नहीं मिलती। आज़ादी के दौरान पाकिस्तान में हिंदू जनसंख्या 41% थी, जो घट करके 7% हो चुकी है। आज का एहसान फरामोश बांग्लादेश, वहां हिंदू जनसंख्या 30% थी, जो आज घट करके 1% हो चुकी है। और पूर्वी पाकिस्तान, कहाँ की बात करें, हर जगह हिंदू जनसंख्या कम हो चुकी है, लेकिन आपके भारत देश में आज़ादी के दौरान मुस्लिम जनसंख्या दस परसेंट, दस दशमलव चार परसेंट थी, जो आज बढ़ करके चौदह दशमलव दो परसेंट हो गई। मुस्लिमों की जनसंख्या बढ़ रही है और हिंदुओं की जनसंख्या घट रही है। मैं इसका कारण पूछती हूँ कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान में वो हिंदू कहाँ गए? क्या हुआ उन गुमशुदा हिंदुओं का? कहाँ चले गए वो लोग? मैं सवाल करना चाहती हूँ भारत देश की सरकार से कि क्या हुआ उन हिंदुओं का? क्या उनका कोई रक्षक है? क्या उनको कोई विशेष सुविधा वहाँ या यहाँ मिलती है जैसा कि इस देश में मुसलमानों को मिलती है? क्या हिंदुओं का कोई मानवाधिकार है इस भारत देश में जैसा कि उनको मानवाधिकार दिया जाता है? आज बहुत विडंबना है हमारे भारत देश की।